Hello friends, welcome to our channel current affair updated. This is Dewashish Awasthi. आज अपनी टू मिनट सीरीज में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक कराने वाला हूं, that is important environment agreements. याद रखिएगा, तो जितने भी इंपॉर्टेंट Environment Conventions हैं जिनको आप एग्रीमेंट कह सकते हैं, उनको डिस्कस करेंगे अपनी टू मिनट सीरीज में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला है that is United Nation Conference on Human Environment. याद रखिएगा इंपॉर्टेंट है, इसको आपको याद रखना है कब हुआ था 1972 में, क्योंकि ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये पहला डिक्लेरेशन है, पहला इंटरनेशनल डिक्लेरेशन है for the protection of environment. तो पूछा जाता है पहला एनवायरमेंटल डिक्लेरेशन कौन सा, तो आंसर वुड बी 1972, रिमेंबर, ठीक है। और इसी डिक्लेरेशन में याद रखिएगा एक इंपॉर्टेंट Environment अथॉरिटी बनती है, इसका नाम है UNEP, United Nation Environment Programme. याद रखिए इसका हेडक्वार्टर जो है वो केन्या नायरोबी में इसका हेडक्वार्टर है और ये फॉर्म होती है फिफ्थ जून 1972 में, रिमेंबर। इसलिए आप देखते होंगे फिफ्थ जून को हम वर्ल्ड Environment डे भी बनाते हैं, ये आपको याद रखना है। It's an environmental authority, इस कॉन्फ्रेंस में ये अथॉरिटी बनती है। ओके, नेक्स्ट अगर बात करें तो ब्रंटलैंड, याद रखिए कमीशन बहुत इंपॉर्टेंट है। ब्रंटलैंड कमीशन इसलिए इंपॉर्टेंट पूछा जाता है कि सबसे पहले किसने सस्टेनेबल डेवलपमेंट का टर्म दिया था, तो आंसर वो क्या है, ब्रंटलैंड कमीशन जो 1987 में आई थी, ठीक है। थर्ड अगर बात करें एनवायरमेंटल एग्रीमेंट्स में तो यह है that is Rio summit. Rio एक प्लेस है ब्राजील में जिसको हम रियो समिट के नाम से जानते हैं, जो समिट 1992 में हुई थी। इसका दूसरा नाम भी क्या है वो भी याद रखना है, United Nation Conference on Environment and Development, that is UNCED, ठीक है। इसको रियो समिट भी कहते हैं, यूएनसीईडी भी कहते हैं, जो रियो डी जेनेरियो ब्राजील में हुई थी, याद रखना आपको कब, जून 1992 में, याद रखना है। इसके मेजर तीन डॉक्यूमेंट है, तीन आउटकम अगर हम बात करें तो तीन डॉक्यूमेंट इसके आउटकम है, वो आपको याद रखना है क्या ये इससे रिलेटेड है कि नहीं। एक है Rio Declaration on Environment and Development, याद रखिएगा पहला आ, जो डॉक्यूमेंट है इसी एग्रीमेंट में आया था। दूसरा एजेंडा 21, इसमें क्वेश्चन पूछा था 21 क्या है, 21 refers to twenty first century, remember, ठीक है। नेक्स्ट जो है that is forest principle. तो ये तीन डॉक्यूमेंट है जो इस समिट पे आए थे, रिमेंबर। और इसी समिट पे दो इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल एग्रीमेंट्स भी साइन हुए थे, जिसका नाम है United Nation Framework Convention on Climate Change, जिसको आप यूएनएफ ट्रिपल सी कहते हैं, मतलब 1982 में हुआ था। और दूसरा था CBD, that is Convention on Biodiversity, remember. तो ये दोनों जो इंपॉर्टेंट एग्रीमेंट थे ये इसी कॉन्फ्रेंस में आपको याद रखना है साइन हुए थे। ओके, अब ये दोनों एग्रीमेंट की अगर मैं बात करूं that is UNF triple C मैंने बताया 1982 में, ठीक है, ये, ये साइन हुआ। इसका ऑब्जेक्टिव क्या था, ग्रीन हाउस गैसेस को रिड्यूस करना, रिमेंबर जो एटमॉस्फेयर में ग्रीन हाउस गैसेस को रिड्यूस करना। दूसरा क्वेश्चन कहता है इसी आपको याद रखना है यूएनएफ ट्रिपल सी में एक इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल आया था, that is common but differentiated responsibility. पूछा था ये प्रिंसिपल किसमें आया था, तो आपको याद रखना है कॉमन बट डिफरेंशिएटेड रिस्पॉन्सिबिलिटी कहने का मतलब ग्रीन हाउस गैस से रिड्यूस करनी है, बट जो डेवलप्ड कंट्री है उन्होंने ज्यादा पोल्यूशन किया हुआ है तो उनका ज्यादा रोल है, ठीक है, वो फाइनेंस ज्यादा देंगी, वो डेवलपिंग कंट्रीज को हेल्प करेंगी कि वो किस तरह वर्क करे। तो याद रखिएगा ज्यादा जो प्रेशर दिया जाता है वो डेवलप्ड कंट्रीज को दिया जाता है, इसलिए लिखा हुआ है कॉमन रिस्पॉन्सिबिलिटी है, याद रखिएगा, बट डिफरेंशिएटेड है, रिमेंबर, मतलब ज्यादा हेल्प कौन करेगा, डेवलप्ड कंट्री। तो ये प्रिंसिपल आपको याद रखना है सीबीडीआर का, ओके। और इसी यूएनएफ ट्रिपल सी की ही मीटिंग्स होती है, इसको आप सीओपी समिट्स कहते हैं, conference of party summit, okay. जैसे कुछ इंपॉर्टेंट सीओपी समिट बताता हूं यूएनएफ ट्रिपल सी की। एक हुई थी जापान में क्योटो में, क्योटो प्रोटोकॉल साइन हुआ था 1997 में।
एक है पेरिस समिट 2015 में हुई थी, याद रखिएगा, और अभी लेटेस्ट जो 2022 में होने वाली वो इजिप्ट में होने वाली है। तो याद रखिए यूएनएफ ट्रिपल सी की ही समिट्स हैं जो न्यूज़ में रहती हैं। ओके, और ये इंपॉर्टेंट है, कब साइन हुआ था, दो इंपॉर्टेंट एग्रीमेंट है। दूसरा एग्रीमेंट कौन सा था जो इंपॉर्टेंट है, that is CBD, convention on biodiversity, इसको आप सीबीडी भी कहते हैं, 1982 में ही साइन हुआ था, ठीक है। और इसी को देखते हुए, इस बायोडाइवर्सिटी कन्वेंशन को देखते हुए हमने बायोडाइवर्सिटी एक्ट 2002 भी स्टैब्लिश किया हुआ है इंडिया में। ओके, और इसी के अंदर दो इंपॉर्टेंट एग्रीमेंट है, मतलब सीबीडी के अंदर दो एग्रीमेंट है, कौन कौन से, एक है कार्टेगन प्रोटोकॉल, ठीक है, अ, 2000 में साइन हुआ था, दूसरा है नागोया प्रोटोकॉल जो 2010 में साइन हुआ था। तो सीबीडी के अंदर दो सप्लीमेंट एग्रीमेंट है, ये भी आपको याद रखना है। पहला कार्टोगन, अ, कार्टेगन प्रोटोकॉल जो कि बायोसेफ्टी 2000 में साइन हुआ था, इसका ऑब्जेक्टिव क्या है वो मैं आपको बताता हूं। याद रखिएगा, safe handling and transport of LMO, that is living modified organism. जैसे आपने बीटी कॉटन सुना होगा, जो, अ, ये, ये आपकी, अ, बीटी कॉटन वगैरह आपने आई थिंक सुना होगा, ये मॉडिफाइड क्रॉप्स जिसको आप सुनते हो, याद रखिएगा। तो उसका ईजी हैंडलिंग हो, ट्रांसपोर्ट हो, यूज हो, जिसका बायोटेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हैं, रिमेंबर जो बायोटेक्नोलॉजी डेवलप होती हैं उसके लिए, उसको इंश्योर करने के लिए, उसकी सेफ्टी के लिए इस कार्टेगन प्रोटोकॉल को साइन किया गया है। दूसरा है नागोया प्रोटोकॉल 2010 में साइन हुआ था। इसका एजेंडा क्या था, लेट अस सपोज आपको बताओ कोई प्लेस है, वहां पे इंपॉर्टेंट रिसोर्सेज मिलते हैं, चाहे वो प्लांट्स हो, मेडिसिन हो, ओके, तो बोला गया है वो जो भी रिसोर्सेज, जो जेनेटिक रिसोर्सेज मिल रहे हैं, ठीक है, उसका एक्सेस जो है वो फेयर हो, ऐसा नहीं कि आप किसी को, अ, उस जगह पर ज़्यादा जाने दिया जा रहा है और किसी पार्टी को नहीं जाने दिया जा रहा है, फेयर एक्सेस होना चाहिए और प्लस वहां से जो रिसोर्सेज मिले, याद रखिए, तो जो वहां के लोग, गरीब लोग हैं, लोकल लोग हैं, उनके साथ भी आपको बेनिफिट शेयर करने पड़ेंगे। हो सकता है वहां से कोई अच्छी, अ, वैक्सीन बना ले, ओके, तो वहां के याद रखिएगा इक्विटेबल शेयरिंग ऑफ बेनिफिट्स जो होंगे, वहां से आप जो भी जेनेटिक प्रोडक्ट्स, अ, गेन करेंगे उसका यूटिलाइजेशन भी इक्विटेबल होना चाहिए। ओके, तो ये था नागोया प्रोटोकॉल 2010 में साइन हुआ था, याद रखिए सीबीडी के अंदर है ये दोनों एग्रीमेंट्स। ओके, और इस नागोया प्रोटोकॉल में एक इंपॉर्टेंट टारगेट साइन हुए थे, याद रखिए टारगेट से, अ, रखे गए थे, एच ई टारगेट्स कहते हैं, पूछा जाता है टारगेट्स किससे रिलेटेड है, बायोडाइवर्सिटी से रिलेटेड है। टारगेट याद रखिएगा 20 टारगेट थे और इसको कंप्लीट करना था 2011 से 2011 से 2020 तक। ओके, तो एच ई टारगेट्स भी पूछा जाते हैं किससे रिलेटेड है, आंसर वुड बी बायोडाइवर्सिटी। ओके, एक याद रखिए जीईएफ ग्लोबल environment फैसिलिटी, जैसे याद रखिएगा एक तरीके से फाइनेंशियल इंडिपेंडेंट फाइनेंशियल ऑर्गेनाइजेशन है, मतलब जैसे environment से रिलेटेड आपको फाइनेंसेस प्रोवाइड करती है। इस अथॉरिटी को याद रखिएगा, इस ऑर्गेनाइजेशन को स्टैब्लिश तीन लोगों ने किया है, एक है यूएनडीपी, वर्ल्ड बैंक और यूएनईपी। इन्होंने मिलकर ग्लोबल environment फैसिलिटी डेवलप की जिससे कि फाइनेंस प्रोवाइड किया जा सके कि environment के लिए हम वर्क कर सके। ओके, नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट है याद रखिएगा United Nation Convention on Combat Desertification, ये आपका डेजर्टिफिकेशन से रिलेटेड है, 1984 में साइन हुआ था। ओके, दूसरा है R E double D 2008 में साइन हुआ था। दूसरा R E double D plus, difference क्या बताया जाऊं पहले आर ई डबल डी का फुल फॉर्म क्या है, reducing emission from deforestation and forest degradation, forest degradation, याद रखिएगा, मतलब फॉरेस्ट डिफॉरेस्टेशन को रोकने की बात करता है R E double D. Okay, R E double D plus में क्या है, फॉरेस्ट को डिफॉरेस्टेशन से तो रोकने की बात करता है, प्लस साथ साथ में फॉरेस्ट ग्रो करने की बात करता है, मतलब कंजर्व करने की बात करता है। डिफॉरेस्टेशन तो रोकना आपको, प्लस फॉरेस्ट आपको लगाना भी है, जंगल लगाना भी है, ओके, प्लांट्स लगाने हैं। तो ये आर ई डबल डी जो है वो ज्यादा, मतलब एक तरीके से एक स्टेप आगे है आर ई डबल डी से। ओके, नेक्स्ट है रामसर कन्वेंशन, याद देखिए 1971 में साइन हुआ था, किससे रिलेटेड है? वेटलैंड से रिलेटेड है, कंजर्वेशन ऑफ वेटलैंड। नेक्स्ट है याद रखिएगा दैट इज वॉशिंगटन कन्वेंशन, इसको शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं, साइट्स भी कहते हैं, फुल फॉर्म इसका है convention on international trade in endangered species of wild fauna and flora, याद रखिएगा। तो इंडेंजर्ड स्पीशीज है, उसका जो इंटरनेशनल ट्रेड होता है उसके लिए कन्वेंशन साइन किया गया, इसको वॉशिंगटन कन्वेंशन भी कहते हैं, 1975 में। ओके, नेक्स्ट है सीएमएस, शॉर्ट फॉर्म है convention on the conservation of migratory species, जिसको आप बॉन कन्वेंशन के नाम से भी जानते हैं, 1979 में साइन हुआ था। देख रहे हैं यहाँ पे किससे रिलेटेड, माइग्रेटरी स्पीशीज से रिलेटेड है। ओके, नेक्स्ट जो है स्टॉकहोम कन्वेंशन 2001 में साइन हुआ था। ऑब्जेक्टिव क्या था इसका? ऑब्जेक्टिव ये था कि हमको एलिमिनेट करना है या रिस्ट्रिक्ट करना है किसको, प्रोडक्शन और यूज ऑफ पीओपी। याद रखिए परसिस्टेंट ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स जो है उनको एलिमिनेट या रिस्ट्रिक्ट करने की बात करता है स्टॉकहोम कन्वेंशन 2001 में साइन हुआ था। ठीक है, नेक्स्ट है बेसल कन्वेंशन, पूछा जाएगा कब साइन हुआ, 1989 में। इसका एजेंडा क्या है, एजेंडा आपको याद रखना है, ट्रांस बाउंड्री कंट्रोल करना है trans boundary movement of hazardous waste. जैसे आप न्यूक्लियर पावर प्लांट्स होते हैं उसका जो हजार्डस वेस्ट निकलता है हम दूसरी कंट्रीज में भेज देते हैं, तो याद रखिएगा उसको कंट्रोल करना, ये ट्रांस बाउंड्री जो मूवमेंट होती है कि रशिया में आपने न्यूक्लियर पावर प्लांट बनाया उसका हजार्डस वेस्ट दूसरी कंट्री में भेज दिया, तो याद रखिएगा उसी को कंट्रोल करने की बात करता है ये बेसल कन्वेंशन। नेक्स्ट है रॉटरडैम कन्वेंशन, 1998 में साइन हुआ था। इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, रिमेंबर कि जो हजार्डस केमिकल है, ठीक है, उसके रिगार्डिंग, तो to facilitate inform decision making by countries with regard to trade in hazardous chemical. तो हजार्डस केमिकल के बारे में इन्फॉर्म करना, रिमेंबर उसका कन्वेंशन रिलेटेड है रॉटरडैम कन्वेंशन से। आपको सिर्फ ऑब्जेक्टिव याद रखना है कन्वेंशन किससे रिलेटेड है। नेक्स्ट है वीना कन्वेंशन, सीधे ओजोन प्रोटेक्शन से 1985 में साइन हुआ था। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल 1987 में साइन हुआ था, आपको याद है ये भी ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंस है, उसको कंट्रोल करने की बात करता है। इसी मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में एक अमेंडमेंट हुआ था, किगाली एग्रीमेंट। याद है किगाली प्लेस है, रवांडा की कैपिटल है, ओके, अफ्रीका में प्लेस है, रवांडा कंट्री है, उसकी कैपिटल है किगाली। वहां पे एक एग्रीमेंट साइन हुआ था, किगाली एग्रीमेंट, जो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल का ही अमेंडमेंट है, ये भी आपको याद रखना है। और लास्ट जो है अपना है मीना माता कन्वेंशन 2013 में साइन हुआ था for the regarding what, that is M for Minamata, M for mercury. Okay, तो ये तो कुछ इंपॉर्टेंट environment कन्वेंशन जो मैंने आपको बता दिए। आई होप आपको लेक्चर समझ में आया होगा। With in three to four minutes हम जल्दी से सारा टॉपिक बता देते हैं। अगर आपको हमारे कोर्स को ज्वाइन करना है तुरंत एप्लीकेशन को डाउनलोड करो, वहां पर आपको हमारे UPSC से लेके अदर state सर्विसेज के भी आपको बहुत ज़्यादा हेल्प हो जाएगी। ठीक है, एप्लीकेशन में सारे कोर्सेज अवेलेबल हैं, उसके लिए आपको मेरा dewashish क्लासेस जो है एप्लीकेशन को डाउनलोड करना पड़ेगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप प्लीज जल्दी जल्दी ऐप को डाउनलोड करें। और अगर आपको नोट्स की जरूरत है, नोट्स हैंड रिटन नोट्स आपके घर तक पहुंच जाएंगे, रिमेंबर जहां पर एकदम पॉइंट फ्रेम में चीजें रहेंगी। अब आप कहेंगे सर हम Sample देखना चाहते हैं, तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया, वहां पर जाकर आप नोट्स का Sample देख लीजिए और नोट्स अपने घर तक ऑर्डर कर सकते हैं। ओके, और वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, नोटिफिकेशन का बटन दबाएं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो में कमेंट करके जरूर बताएं। इसका पीडीएफ मेरे टेलीग्राम ग्रुप में आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा, तो आप तुरंत टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें। Thank you.